जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Tata power company के बारे में बात करेंगे। देखिए, Tata power मार्केट के साथ चलने वाली कंपनी है, लेकिन दिक्कत यह है कि इसका share प्राइस कई दिनों से 220 और 230 के बीच में ही अटका हुआ है, इससे ऊपर नहीं जा रहा है। और दूसरा, Tata power company के ऊपर कर्जा बहुत अधिक है, यह कर्जा कम होने का नाम नहीं ले रहा है। तो इस वीडियो में इन्हीं मुद्दों के ऊपर हम लोग तफसील से बात करेंगे, लेकिन इस कंपनी से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और अपडेट निकल कर सामने आए हैं, उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि जो, जो कंपनी है Tata power company limited, यह काम क्या करती है। तो आपको पता है कि Tata power टाटा की एक सब्सिडरी कंपनी है और यह power के प्रोडक्शन और उसके डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है, अर्थात बिजली बनाती है और उसको सप्लाई करती है। पहले Tata power सिर्फ बिजली के डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती थी, लेकिन बाद में खुद बिजली बनाने भी लगी और उसको सप्लाई करती है। और अब यह कंपनी धीरे धीरे रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी कदम रख रही है। अब समझिए, कंपनी का मार्केट कैप है तिहत्तर हज़ार करोड़, मार्केट कैप काफ़ी बड़ा है। अब चूंकि टाटा की कंपनी है तो बड़ा होगा ही मार्केट कैप, स्वाभाविक है। share प्राइस है दो सौ उनतीस रुपया। आज के दिन इसमें थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिली है। वो क्यों मिली? क्योंकि इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर सामने आए हैं उसकी वजह से। इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे। फिलहाल समझिए कि हाई लगा चुका है दो सौ सत्तर रुपये का, अर्थात कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। हम लोग Tata power को तब से जानते हैं जब इस कंपनी का share प्राइस सौ डेढ़ सौ रुपये के आसपास हुआ करता था। पिछले साल सितंबर में इस कंपनी का share प्राइस सिर्फ डेढ़ सौ रुपया था और यहीं से इसमें असली तेजी आना शुरू हुआ। डेढ़ सौ से आया सीधे दो सौ सत्तर, सीधे नहीं आया, बीच बीच में डाउनफॉल होता रहा, लेकिन मैक्सिमम टाइम इस कंपनी का चार्ट ऊपर ही रहा सितंबर दो हज़ार इक्कीस के बाद से। तो इसमें प्रॉफिट बुकिंग भी खूब हुआ। अब जो देख रहे हैं काफ़ी दिनों से इस कंपनी का share प्राइस दो सौ बीस और दो सौ तीस के बीच में ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। तो जो इंपॉर्टेंट न्यूज निकल कर सामने आ रहे हैं उसके मुताबिक कंपनी का share प्राइस ऊपर ही जाना चाहिए। फिर भी इस कंपनी का सपोर्ट लेवल है दो सौ बीस रुपये, अगर डाउन आता है तो अधिकतम दो सौ बीस रुपये तक आ सकता है। समझिए दिक्कत क्या है इस कंपनी में। दिक्कत यह है कि कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत अधिक है, हाई डेप्ट है। उनचास हज़ार साठ करोड़ रुपए का कंपनी के ऊपर कर्जा है, जबकि आप रिजर्व देखेंगे तो रिजर्व सिर्फ उनतीस हज़ार नौ सौ अंठावन करोड़, अर्थात लगभग इक्कीस हज़ार करोड़ का ही रिजर्व है। और ये जो कर्जा है वह क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ते जा रहा है। कायदे से कंपनी को अपना कर्जा क्वार्टर टू क्वार्टर कम करना चाहिए, लेकिन हो नहीं पा रहा है। और समझिए, जब हम क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं तो क्वार्टरली जो रिजल्ट आए हैं कंपनी के, उससे ये लगता है कि कंपनी क्वार्टरली स्तर पर काम काज ठीक कर रही है, क्योंकि कंपनी के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं देखेंगे नौ हज़ार आठ सौ दस करोड़ से बढ़कर दस हज़ार नौ सौ तेरह करोड़ हो गया कंपनी का रेवेन्यू, रेवेन्यू बढ़ा है। वहीं अगर प्रॉफिट की बात करें तो चार सौ बाईस करोड़ से बढ़कर चार सौ छब्बीस करोड़ हो गया है, अर्थात चार करोड़ का प्रॉफिट हुआ है सिर्फ तीन माह में। तो क्वार्टरली स्तर पर तो कंपनी कामकाज ठीक करते हुए नजर आ रही है, लेकिन कंपनी के कर्जे कम नहीं हो रहे हैं, यह चिंता का बात है। अब समझिए हम लोग बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट अपडेट कंपनी से रिलेटेड निकल कर सामने आए हैं उसके बारे में। देखिए, सरकार की एक पॉलिसी है हाइड्रोजन पॉलिसी। तो कल जो भारत सरकार के ऊर्जा मंत्री हैं आर के सिंह, उन्होंने एक अपडेट दिया है, कहा है कि भारत में जगह जगह पर जैसे पेट्रोल पंप होते हैं और जहां अब इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बनाया जाए, उसी तरह हाइड्रोजन power प्लांट भी बैठाए जाएंगे। समझिए कि सरकार का जो एक मेन मिशन है नेशनल हाइड्रोजन मिशन, जिसके बारे में मैंने अभी हाइड्रोजन पॉलिसी के बारे में आपको बताया। तो इस नेशनल हाइड्रोजन मिशन के अंतर्गत सरकार दो चीज़ों पर काम कर रही है, एक है Green हाइड्रोजन, दूसरा है अमोनिया के मैन्युफैक्चरिंग का। इस दो प्लान को बूस्ट करने की योजना है सरकार के इस मिशन के तहत। इसमें हम लोग अमोनिया मैन्युफैक्चरिंग की बात नहीं करेंगे, लेकिन Green हाइड्रोजन की बात करना जरूरी है, क्योंकि जब हम रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की बात करते हैं तो वह बिना Green हाइड्रोजन का पूरा नहीं होगा। तो Green हाइड्रोजन क्या है, पहले हाइड्रोजन समझिए। हाइड्रोजन एक एलिमेंट है और यह एक ईंधन का भी बहुत अच्छा स्रोत है, लेकिन इसको Green हाइड्रोजन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह जब जलता है ना तो कार्बन प्रोड्यूस नहीं करता, एकदम जीरो कार्बन प्रोड्यूस करता है, इसलिए इसको Green हाइड्रोजन कहते हैं। यह फ्यूल का एक अच्छा स्रोत है, मतलब पेट्रोल डीजल कोयला जब जलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड उससे उत्सर्जित होते हैं, लेकिन जब हाइड्रोजन जलेगा, हाइड्रोजन का प्रयोग फ्यूल के तौर पर किया जाएगा तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकलेंगे। लेकिन दिक्कत है, हर एक चीज़ के दो, एक पॉजिटिव पॉइंट होता है, एक निगेटिव पॉइंट होता है। तो पॉजिटिव पॉइंट तो ये हो गया कि ये फ्यूल का अच्छा स्रोत है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं करेगा। निगेटिव पॉइंट ये है कि Green हाइड्रोजन जो है इसको, इसको बनाने का खर्च, इसके प्रोडक्शन का कॉस्ट काफ़ी अधिक है। दूसरा, Green हाइड्रोजन जो बनाने का तकनीक है वो भारत में नहीं है, यह टेक्नोलॉजी विदेशों से लेनी पड़ती है, मंगानी पड़ती है। यह एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जिसके बारे में कुल ऊर्जा मंत्री ने बयान दिया था, तो मैंने उसके बारे में आपको बताया। अब और इसकी रिलेटेड क्या और नया इंपॉर्टेंट अपडेट है वो भी जान लीजिए। दूसरा इंपॉर्टेंट है आनंद राठी की तरफ से। आनंद राठी एक दिग्गज ब्रोकरेज हाउस है, आपको इसके बारे में आपने इसका नाम जरूर सुना होगा। इसने इस कंपनी का टारगेट दिया है share प्राइस दो सौ तिहत्तर रुपये तक जल्द जा सकता है। अभी इस कंपनी का share प्राइस है दो सौ उनतीस रुपया और जल्द ही इस कंपनी का share प्राइस दो सौ तिहत्तर रुपये के आसपास तक पहुंच सकता है। आनंद राठी दिग्गज ब्रोकरेज हाउस है, इसकी बातों का मार्केट पर काफ़ी असर पड़ता है, एक पॉजिटिव सेगमेंट की तरह लिया जाता है। और इसने साथ में यह भी कहा है कि यह जो कंपनी Tata power 2050 तक अपने आप को जीरो कार्बन फ्री मतलब घोषित कर लेगी। देखिए, सरकार का टारगेट है कि 2070 तक भारत को एकदम जीरो कार्बन फ्री देश बनाना, और लेकिन यह कंपनी सरकार का जो टारगेट है उससे पहले ही अपने आप को जीरो कार्बन फ्री घोषित कर लेगी। तो कहीं ना कहीं आनंद राठी का बात सच भी हो सकता है, क्योंकि 2050 अभी आने में लगभग अब 25-28 साल बाकी है और ये 25-28 साल का समय काफ़ी बड़ा टाइम होता है और धीरे धीरे कंपनी अपने आप को रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में कदम रख रही है, तो बहुत समय है कि 2050 तक अपने आप को जीरो कार्बन फ्री कर ले। तो यह भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ था जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अब इन्हीं सब इंपॉर्टेंट अपडेट की वजह से जो जेपी मॉर्गन है उनका कहना है, जेपी मॉर्गन का टारगेट है कि 2024-25 तक यह जो Tata power कंपनी है अपने आप को डेप्ट फ्री कर लेगी। देखिए, कर्जा होना बड़ी बात नहीं है, कायदे से कर्जा को धीरे धीरे कम करते रहना चाहिए, ये अच्छी बात होती है। लेकिन यहाँ कंपनी कर्जा कम नहीं कर रही है, ये दिक्कत है। कर्जा तो लगभग सब कंपनियों पर होता है और Tata power के लिए पचास हज़ार करोड़ लगभग जो कर्जा कोई बड़ी बात नहीं है। उम्मीद है कंपनी के क्वार्टरली नतीजे भी अच्छे आए हैं, तो आने वाले समय में कंपनी धीरे धीरे अपने आप को डेब्ट फ्री कर लेगी, कर ही लेगी, कोई उसमें दिक्कत की बात नहीं है। तो अगर आप नए हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपके लिए कंपनी के बारे में बिल्कुल नहीं सोचना है, आप इसमें अपनी analysis करके और सही समय देखकर share बाई कर सकते हैं। बाकी जो लोग इसमें पहले से share खरीद के बैठे हुए हैं उन्हें लॉन्ग टर्म के पर्पज से इस कंपनी के बारे में सोचना चाहिए, उनका विजन लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, आपको निश्चित ही मुनाफा होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।